गुड इवनिंग एवरीबॉडी बहुत ही छोटा वीडियो मुझे पता है काफ़ी ज़्यादा थका हुआ हूँ, लेकिन काम की वजह से कुछ बिजी था काफ़ी ज़्यादा, इसीलिए दिन वाला भी Team Update नहीं करी थी। आपने अगर देखा हो टेलीग्राम पे जो अपडेट हुए थे वो हमारी टीम ने करे थे, हमने नहीं, मतलब मैंने नहीं, लेकिन हाँ <clears throat> I hope अच्छा गया होगा। बाकी मैंने ज़्यादा देखा भी नहीं और थोड़ा सा बिजी भी था। तो West Indies South Africa ये थर्ड टी ट्वेंटी I है, वहीं हो रहा है, लेकिन ध्यान रखना ये फ्रेश विकेट होगा, ऐसा न्यूज़ में आया है। फ्रेश विकेट का मतलब है कि वापस से थोड़े से वो जो स्ट्रोक प्लेयर्स हैं उनको मौका मिलेगा, नहीं तो पिछली बार अगर आपने नोटिस किया हो स्पिनर्स को थोड़ी सी ज़्यादा ग्रिप मिल रही थी, इसीलिए लिंडे के विकेट्स थे और शमशी की डिसेंट बॉलिंग थी और सामने से भी सिंक्लेयर इवन ऑफ स्पिनर को भी परफॉर्मेंस दिख रही थी। तो कहने का मतलब है कि मेजॉरिटी ऑफ the players जो स्लो बॉलर्स थे उनको हेल्प मिली थी। अगर आपने मैकॉय की बॉलिंग देखी, उन्होंने भी काफ़ी स्लोअर डिलीवरीज डाली थी आज। हालांकि मुझे लगता है कि पहली बॉलिंग South Africa की आनी चाहिए और पहली बैटिंग West Indies की, ऐसा लग रहा है, पता नहीं, हो भी सकता है नहीं भी। फिलहाल बहुत छोटा वीडियो रखते हैं, तो पहले दो वीडियो देखे होंगे तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये जानने की ज़रूरत है कि फ्रेश पिच है जिससे बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। आज मुझे ऐसा लगता है कि शायद आप देखो ऐसा कि क्विंटन डिकॉक की टीम चेस करे और वो पहले बॉलिंग करे, ऐसा हो सकता है। तो इस सिनेरियो में आपको फिर South Africa के एनगीडी को नहीं भूलना है क्योंकि वो डेथ में ओवर करा रहे हैं। इवन मैं बोलूँगा तीनों पेसर लेके जाना, लेकिन एनगीडी मेन रहेंगे मेरे हिसाब से जीएल के। एनगीडी और नोकिया, इन दोनों को एक एक टीम में जीएल के कैप्टन बना के छोड़ देना। देखना क्या होता है बस। अगर अगर South Africa पहले बॉलिंग लेती है, ठीक है, या आती है उनकी। फ्लेचर अच्छा खेल रहे हैं तो काफ़ी लोग फ्लेचर के साथ भी गए हैं और गेल और लुइस मेरे हिसाब से रहने चाहिए। पिछले मैच में मैंने कहा था इन दोनों में से एक छोड़ सकते हो, और पिछले मैच में दोनों ने कुछ खास नहीं करा, लेकिन इस मैच में पिच क्योंकि फ्रेश है, दोनों का हेल्प हो सकता है, काम आ सकता है। डसन जल्दी आउट हो गए थे, बवूमा ने काफ़ी अच्छा करा और रीजा हेंड्रिक्स ने अच्छा किया। क्विंटन डिकॉक बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में लग रहे हैं। क्विंटन डिकॉक फटने वाले हैं किसी दिन, एक दो अगले दो तीन मैच में देखो कोई एक फिफ्टी किसी में फिफ्टी मार दें तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं जितनी देर रह रहे हैं। और लेना और कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना भी ज़रूरी क्यों है, क्योंकि कीपिंग भी करते हैं। सामने से कीपर कौन है? निकोलस पूरन, जो फॉर्म में नहीं चल रहे हैं उतना, फ्लेचर कीपिंग नहीं कर रहे हैं, जस्ट फॉर your information. पिछले मैच में South Africa पहले बैटिंग करके जीता और <laughs> उससे पहले वाले में हारा, तो डिफरेंस क्या था? बस बॉलिंग जो उनको रबाडा, नोकिया फिर से सबसे इकोनॉमिकल बॉलर थे इनकी टीम के, और रबाडा को हालांकि विकेट्स मिले। और यही होता है, एक बॉलर जब टाइट रखता है दूसरे एंड पे प्लेयर हिट करने जाता है और उनको विकेट मिलता है। तो रबाडा को विकेट्स मिल रहे थे, नोकिया की अभी भी इकोनॉमी सबसे अच्छी थी। सामने से भी देखोगे तो आपको जेसन होल्डर ठीक ठाक देखेंगे और इनकी तरफ बॉलिंग ऑप्शंस बहुत सारे हैं। अभी तो पोलार्ड भी यूज़ नहीं कर रहे हैं ये लोग। फिलहाल इवन लुइस दोनों मैच में अच्छा कर रहे हैं, दोनों मैच में उन्होंने हिट्स अच्छे लगाए, फैबियन एलन ने नीचे से, और जेसन होल्डर बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है। ये ये कुछ सिनेरियोज थे, ये इनिंग वाइज एनालिसिस है, एक बार टॉस हो जाए तो यहाँ आके देख लेना, ज़्यादा टाइम है नहीं, लेकिन फिर भी आपको देखना होगा एक बार इनिंग वाइज। मैं पहले भी दिखा चुका हूँ, लेकिन ये अब दो मैचेस के बाद है, तो दो मैचेस के बाद का डेटा जिसमें आप देख सकते हो बबूमा थोड़े से स्ट्राइक में दिखे हैं फर्स्ट बैटिंग करते वक्त, लेकिन मुझे लगता है आज ये शायद चेंज हो सकता है सिनेरियो। बाकी आ, ये मैच मतलब आ, शायद playing 11 या टॉस देखने के बाद मैं बताऊँ कि कैसा है। अगर ये सेम रहता है, मतलब वेस्ट इंडीज़ पहले बॉलिंग करता है, तब एक टीम में ना आप क्या करना कि रसल को कैप्टन बना के छोड़ देना Grand league में खासकर, क्योंकि उनका बैटिंग से भी फॉर्म अच्छा लगा जितनी देर रुके हैं वो, ज़्यादा देर रुके नहीं, और बॉलिंग भी डिसेंट करा रहे हैं, दो ही ओवर करा रहे हैं, सोलहवां ओवर करा रहे हैं और एक पहले दस में कोई एक ओवर करा रहे हैं, तो दो ही ओवर करा रहे हैं, बैटिंग आ रही है, लेकिन एक जीएल में रिस्क तो ले ही सकते हो, ठीक है। बाकी ये बॉलर्स का मैंने बता दिया आपको, और कोई नया प्लेयर आता है जैसे हेडन वॉल्श या कोई और, तो देखने वाले होगा। फिलहाल अभी तो यही टीम से खेलेंगे और हम काफ़ी कुछ डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। क्विंटन डिकॉक और रसल यही मेरे अभी भी Key Players हैं मेरे हिसाब से। बाकी हाँ, फ्रेश विकेट होगी तो गेल का भी रोल आ सकता है, क्योंकि गेल ने अभी तक कुछ किया नहीं है। लुइस कर ही रहे हैं कुछ ना कुछ। गेल एक ऐसे प्लेयर हैं जो कभी भी रुख बदल सकते हैं आपका और सबका, ठीक है। ये हेड टू हेड का एनालिसिस था, यहाँ पे भी गेल का परफॉर्मेंस है, तो बेसिकली गेल का परफॉर्मेंस ड्यू है, क्विंटन डिकॉक रसल सेफ है, ये ऑप्शन, और नोकिया और एनगिडी जो ऐसे ऑप्शन है जिस पे आप थोड़ा सा जीएल में ज़रूर कैप्टन वाइस कैप्टन का रिस्क ले सकते हो। नोकिया अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं, एनगिडी विकेट ले सकते हैं उसी वजह से, क्योंकि नोकिया एक तरफ से अच्छी बॉलिंग कराएँ तो तो ये दो ऐसे हैं, मतलब ये नहीं स्मॉल लीग में बना दिया, वो आपके ऊपर रिस्क है, वो तो मैं नहीं बोल सकता, लेकिन बड़ी लीग में ये जो पांच नाम लिए हैं इनको ज़रूर बनाना अलग अलग ट्राई करके। और छठा नाम है जेसन होल्डर का, ये प्लेयर ने बैटिंग अच्छी करी जितनी देर करी और बॉलिंग क्रूशियल समय पे आके कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा क्या करना है इस मैच में, ज़्यादा कुछ है नहीं, ये टॉस बेस्ड एनालिसिस है। टॉस के बाद अगर हेड हेड टू हेड का देखोगे तो यहाँ से आपको दिख जाएगा काफ़ी कुछ कि हेड टू हेड में किसने परफॉर्म किया। ये सब मैं पहले बता चुका हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा डेप्थ में नहीं जा रहा और ज़्यादा इस पर बात करने की ज़रूरत है नहीं। कोई नया प्लेयर आएगा तो हम ज़रूर एक बार बात करेंगे टेलीग्राम पर। अच्छा, ये है अभी के लिए मेरी टीम। अभी हेंड्रिक्स दिख रहे हैं आपको, शायद मैं हेंड्रिक्स की जगह किसी और को ले लूँगा, बाकी यही टीम रहने वाली है, मे बी बवूमा, मे बी कोई और, या फिर एंड्रे फ्लेचर भी बुरे ऑप्शन नहीं है। ये अभी मेरी टीम है जिसमें तीन ऑलराउंडर्स जो बॉलिंग भी करते हैं विंडीज़ के लिए और सामने से तीन पेसर्स इनकी तरफ से। अब इसमें आप एक स्पिनर जोड़ सकते हो जैसे तबरेज़ शम्सी, अपने हिसाब से आप एक आध प्लेयर एडिट कर सकते हो। जनता की टीम में फ्लेचर आ गए यहाँ पे और उन्होंने ऑलराउंडर नहीं लिया है, मे बी जेसन होल्डर कम लिया है, तो ये मैं शायद ही करूँ। मैं जेसन होल्डर और मैं कुछ प्लेयर्स हैं जिनको बिल्कुल नहीं हटाने वाला इस मैच में, मैं आपको ये गोला मार्क कर देता हूँ, कुछ कुछ भी हो जाए इधर से उधर, मैं शायद इन प्लेयर्स को तो बिल्कुल ही नहीं हटाऊंगा। नोकिया भी हैं एक ऑप्शन, ठीक है। इन प्लेयर्स को तो मैं हटा नहीं रहा, तीन दो पाँच, इसके बाद बाकी के प्लेयर्स पे हम देख सकते हैं, लेकिन ये प्लेयर्स ज़रूरी रहेंगे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। टेलीग्राम FantasyArena पे लास्ट मिनट अपडेट के लिए आ जाओ। All the best.